इसा कुछ नहीं है पिए जीडी बनी है किसी खास मकसद के लिए बड़े मकसद के लिए 370 और 35 एको रिस्टोर करने के लिए इसके इलावा तमाम जमातों जो पिए जीडी में हैं उनके अपने अपने अजेंडे हैं और उसके वो काम करती हैं अपना अपना रिएक्शन होगा इस पर तो क्या पीडिक लिए यह समझती हूं कि तालिबान एक हकीकत बनके सामने आ रहा है और उनको चाहिए कि जो पहली बारी में उनकी जो इमेज बनी है वो बहुत ही इनसानों के खलाब थी हुमन टेरिन एंड राइट्स के खलाब थी औ आपकी बार अगर वो आए हैं और हकुमत करना चाहते हैं अफगानिस्तान में तो उन्हों वाकिए जो इसलामी जो शरीया जो कहता है असली यह नहीं जो वो कहते हैं जो हमारे कुराण शरीप में है जिसमें औरतों के राइट्स हैं बच्चों के राइट्स हैं बुरों के हैं और किस तररह गौन करना चाहि जो मदीने का हमारा मौडल रहा है हमारे Bennett का तो अगर वो वाकिए उस पर अपना चाहते हैं तो मुझे लगता है वो दूनिया के लिए एक मिसाल बन सकते हैं अगर वो उस पर अमन करेंगे और तभी दुनिया की जो कंट्रियुज उनके साथ अपना कारोबार कर सकती है अगर उने खुदानाफास्ता जो नाइंटीज में उनुने अपना एक तरीके कर अपनाया था अगर उसको अपनाते हैं तो फिर सारी दुनिया के लिए नहीं खासगर अफगानिस्तान के लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी उसका म पिश्मीर में सब नॉर्मल है जब हम जैसे लोग और या खासकर जो डीडी सी मेंबर है जो पिछले नौ मीने से उनको बंद किया हुआ है और उनको कहते हैं अगर आप बाहर जो की तो आपको खत्रा है पहले तो मुझे ये बात समझने ही आती है तो जोनोंने कहा है कि स्ट नजर हर कबर पर